ये खबर जिसके कारण कल शाम से ही सभी की आँखें नम हैं, क्योंकि शीला दीक्षित अलविदा कह चुकी हैं। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं उनकी अंतिम यात्रा और Nigambodh Ghat पर उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। आपको बता दें, उनका अंतिम संस्कार Nigambodh Ghat पर किया जाएगा और जो कार्य उन्होंने दिल्ली के लिए किए हैं वो हमेशा याद रहेंगे, क्योंकि दिल्ली जहाँ पर उन्होंने 15 साल तक मुख्यमंत्री के तौर पर दिल्ली वासियों को अपने दिए और उसके बाद जिस हिसाब से उन्होंने दिल्ली के बुनियादी ढांचे को बदला है, देश की राजनीति की अगर बात की जाए तो एक अहम योगदान उन्होंने दिया है। इसके अलावा जो तमाम घटनाक्रम हुए, उत्तर प्रदेश की सक्रिय राजनीति में पहले वो थी, लेकिन चार बार लोकसभा चुनाव के हारने के बाद उन्हें सोनिया गांधी ने दिल्ली की जिम्मेदारी दी और उस जिम्मेदारी को संभालने के बाद उन्होंने इस जिम्मेदारी को इतनी बखूबी से संभाला कि उन्हें चुनाव जीतने पर दिल्ली का मुख्यमंत्री बना दिया गया और तीन बार वो दिल्ली की मुख्यमंत्री रही। सुबह से तांता लगा हुआ है उनके अंतिम दर्शनों के लिए, क्योंकि एक ऐसी शख्सियत भी वो थी जिनसे वैचारिक मतभेद अगर किसी पार्टी को लेकर हो, अगर किसी वर्ग को लेकर हो, लेकिन उनके व्यक्तित्व से मतभेद कोई नहीं कर सकता है। इसका उदाहरण है ये जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, ये जो जन सैलाब उनके अंतिम दर्शन के लिए उमड़ा हुआ है। Nigambodh Ghat पर उनका अंतिम संस्कार होगा। ढाई बजे का समय है जब अंतिम संस्कार उनका होगा और उनके अंतिम संस्कार में दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल भी शामिल होंगे। आपको बता दें कि राजकीय अवकाश भी घोषित कर दिया गया है दिल्ली में और उनके अंतिम संस्कार में केजरीवाल भी शामिल होंगे। केजरीवाल का ये कहना है कि जिस हिसाब से उन्होंने दिल्ली को लेकर काम किया और जैसी वो शख्सियत थी वैसे इस देश को मिल पाना काफी मुश्किल है। देश की राजनीति में एक अहम योगदान, लेकिन शीला दीक्षित अब हमारे बीच नहीं है। कल सुबह जब तबीयत बिगड़ने पर उन्हें एस्कॉर्ट फोर्टिस हार्ट सेंटर अस्पताल में भर्ती कराया गया, इसके बाद उनकी अस्थायी रूप से हालत स्थिर हो चुकी थी, लेकिन शाम को एक बार फिर उन्हें दौरा पड़ा, जिसके बाद उनकी सांसों की गति थम गई और इस खबर ने पूरे देश को रुला दिया। और उसके बाद से ही लगातार उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए तमाम नेताओं का, कांग्रेस के समर्थकों का, बीजेपी के नेताओं का भी तांता लगा हुआ है। बड़े-बड़े नाम यहाँ पर पहुँच चुके हैं, चाहे बात अगर कांग्रेस कार्यालय की की जाए या फिर उनके घर की की जाए, उनके पार्थिव शरीर के दर्शन के लिए तमाम लोग यहाँ पर पहुँच चुके हैं। यहाँ तक कि पीएम मोदी खुद लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के साथ यहाँ पर पहुँचे, उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि दी। ये तस्वीरें भी आप देख सकते हैं, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं अंतिम दर्शनों के लिए किस हिसाब से जनसैलाब यहाँ पर उमड़ा हुआ है। दिखाता है कि शीला दीक्षित ने सभी को साथ लेकर चलने वाली इस रणनीति से कितने ही लोगों का दिल जीता है।
शीला दीक्षित की बात की जाए तो दिल्ली में जो हरियाली है उसके लिए भी उन्हें श्रेय जाता है, क्योंकि वो चाहती थी कि दिल्ली एक हरी भरी नगरी बनी रहे और इसीलिए उनका Nigambodh Ghat पर अंतिम संस्कार भी किया जा रहा है, क्योंकि शीला दीक्षित उन नेताओं में शुमार है जिन्हें पर्यावरण से बहुत ज्यादा प्यार है और इसलिए उनका अंतिम संस्कार Nigambodh Ghat पर किया जा रहा है। कुछ ही समय में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा और आखिरी विदाई के ये दर्शन आप भी कर लीजिए। यहाँ पर तमाम लोगों का जनसैलाब उमड़ा हुआ है। आपको बता दें कि सोनिया गांधी भी यहाँ पर पहुंची थी, प्रियंका गांधी भी यहाँ पर पहुंची हैं। इसके अलावा सीएम जयराम ठाकुर ने भी उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि दी। मनोहर लाल जो कि हरियाणा के सीएम है, उन्होंने भी उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि दी। तमाम बड़े नेता यहाँ पर पहुंचे, उमर अब्दुल्ला भी यहाँ पर पहुंचे। इसके अलावा विजय गोयल बीजेपी के वरिष्ठ नेता भी यहाँ पर पहुंचे। जगदीश टाइटलर के अलावा ज्योतिरादित्य सिंधिया, शिवराज पाटिल, अहमद पटेल, शरद यादव, सीताराम येचुरी, तमाम बड़े नेता यहाँ पर पहुंचे। इसके अलावा तमाम समर्थक भी यहाँ पर पहुंचे हैं और शीला दीक्षित को अंतिम विदाई सभी ने नम आंखों से दी और अब उनका अंतिम संस्कार होगा। ढाई बजे का समय है, दो बजकर तीस मिनट पर उन्हें मुखाग्नि दी जाएगी और Nigambodh Ghat पर उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा, जिसका एक कारण ये है कि वो पर्यावरण से बहुत प्रेम करती थी। दिल्ली में जो हरियाली है, पेड़ पौधे लगाने का जो उनका लक्ष्य एक हर साल निकल कर सामने आता था, दिल्ली की हरियाली को लेकर भी उनको याद किया जाता है, जिसके कारण उनका अंतिम संस्कार Nigambodh Ghat पर किया जाएगा। तीन पचपन पर जैसे ही उनके निधन की खबर आई तो पूरे देश में एक शोक की लहर दौड़ गई, जिसके बाद तमाम नेता तमाम नेताओं का उनके घर में पहुंचने का सिलसिला शुरू हो गया। उनके पार्थिव शरीर को उनके घर पर लाया गया, जहां पर पहले ही कई नेता मौजूद थे। सभी ने नम आंखों से उन्हें विदाई दी और आज सुबह से ही उनकी अंतिम ये यात्रा चल रही है। कांग्रेस मुख्यालय में उन्हें रखा गया, जहां पर अंतिम दर्शन करने के लिए भी तमाम लोग यहां पर उमड़े रहे। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, दो तस्वीरें आपके सामने हैं, सभी की आंखें नम हैं। सोनिया गांधी का कहना है कि उनकी जैसी नेता मिलना मुश्किल है और बात सिर्फ गांधी परिवार की करीबी रहने की ना कर अगर कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़े रहने की की जाए तो कांग्रेस के लिए एक दोस्त की तरह थी, ये कहना है सोनिया गांधी का। राहुल गांधी ने भी इस पर दुख जताया, प्रियंका गांधी ने भी दुख जताया है, यहाँ तक कि पीएम मोदी ने भी दुख जताया। लाल कृष्ण आडवाणी भी यहाँ पर उनके अंतिम दर्शन के लिए पहुंचे और उन्हें अंतिम श्रद्धांजलि उन्होंने दी। शीला दीक्षित की ये अंतिम यात्रा की तस्वीरें आप देख सकते हैं। दिल्ली से सीधी लाइव तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। सुरक्षा बल भी तमाम यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि लोग अभी जिस हिसाब से भावनाओं में बहकर शीला दीक्षित के लिए अंतिम दर्शन करने यहाँ पर पहुंच रहे हैं। अंतिम संस्कार उनका Nigambodh Ghat पर होगा। अंतिम संस्कार की तैयारियां पूरी कर ली गई है। उनका यह अंतिम सफर आप भी देख लीजिए। राजनीतिज्ञों ने गहरा दुख जताया है। तमाम नेता जिनकी आंखें आज नम है, सुबह से ही उनके द्वारा अंतिम श्रद्धांजलि देने का यहां पर प्रकरण चला रहा। दिल्ली में दो दिन का राजकीय शोक भी घोषित कर दिया गया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि उनके अंतिम संस्कार में अरविंद केजरीवाल भी मौजूद रहेंगे।